डियर स्टूडेंट्स, जय श्री कृष्णा। BSTC 1st year का छठा paper English language proficiency and pedagogy, उसका part B unit first English language in India पढ़ने जा रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि इसमें दो पार्ट कर रखे हैं इंग्लिश के अंदर, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए के चारों यूनिट अपन पढ़ चुके हैं। पार्ट ए का पूरा कोर्स अपना समाप्त हो गया है, उसके मैंने चार वीडियो बना रखे हैं। आप उन चार वीडियो को मेरे इस चैनल पर, Hanuman Prasad Sharma चैनल पर आप देख सकते हैं। और इसमें पार्ट बी में अपन आज पढ़ेंगे unit first English language in India. हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आप अपने मित्रों तक शेयर करें। इस वीडियो को अंत तक देखें, सब्सक्राइबर करें, सब सब्सक्राइब करें इस चैनल को। पहला question, what is the nature of English? Important question है, बहुत बार आया हुआ है एग्जाम में, याद कर लेना। इंग्लिश की प्रकृति क्या है, है ना। What is the nature of English, English की प्रकृति क्या है? तो English is a more advanced and progressive language. अंग्रेजी बहुत ही एडवांस और प्रोग्रेसिव भाषा है। It has its past, present and future. ये एक ऐसी भाषा है जिसका भूतकाल भी है, प्रेजेंट भी है और फ्यूचर भी है, है ना। यानी कि ये आप बहुत छोटे-छोटे सेंटेंसेज हैं। It has its own phonemes, इसके खुद के फोनेम हैं, मॉर्फेम्स हैं एंड सिंटैक्स हैं, है ना। इसके अपने मॉर्फेम है, फोनेम है और सिंटैक्स हैं। It is an international language, और ये एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। और भी आप इसमें लिख सकते हैं इंग्लिश के बारे में। दूसरा question, what do you know about NCF 2005? Question बहुत बहुत बार आया हुआ है, आप अच्छी तरीके से इसको याद कर लेना। ncf 2005 है ना, एक्सप्लेन इट। तो ncf का पूरा नाम भी पूछा जा सकता है कि, अ, जो आपके मल्टी जो होता है ना, अ, ये ए बी सी डी वाले क्वेश्चन पहला दूसरा, उसमें ये पूछा जा सकता है कि ncf 2005 का पूरा नाम है ना, ncf का पूरा नाम, तो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। तो नेशनल करिकुलम ncf 2005 is a framework, है ना, ये एक फ्रेमवर्क है। ये क्या है? एक फ्रेमवर्क है डेवलप्ड बाय एनसीईआरटी। और इस फ्रेमवर्क को किसने डेवलप किया है? एनसीईआरटी ने डेवलप किया है। इट्स अटेंशन, इसका मेन जो ध्यान है वो क्या है? To what should be taught, है क्या पढ़ाना चाहिए, to our children and how, हमारे बच्चों को क्या पढ़ाना चाहिए और कैसे पढ़ाना चाहिए, इस पर एक फ्रेमवर्क बनाया गया है। इस पर इसका फोकस है, अटेंशन है।
याद कर लेना। इसको मैंने बहुत शॉर्ट किया है क्योंकि बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमें कुछ भी याद नहीं रहता, छोटे बताओ हैं, तो मैंने इसको और शॉर्ट किया है। द गोल्स, इसके जो गोल हैं, मेन उद्देश्य क्या है, attainment of a basic proficiency, है ना, बेसिक प्रोफिशिएंसी को डेवलप करना। दूसरा नॉलेज एक्विजी-, एक्विशन थ्रू लिटरेसी, है, ये दो गोल हो गए। अब आती है इस-, इसने कौन कौन सी स्किल पे जोर दिया। नंबर एक, develop ability to listen and understand, उस एबिलिटी का विकास करना जो लिसन और अंडरस्टैंडिंग यानी कि सुनने की और समझने की एबिलिटी का विकास करना, है ना। इसका मेन इसमें आता है थीम में, स्किल आती डेवलप होती है। Develop the habit of reading, पढ़ने की हैबिट को डेवलप करना। Develop communicative skill, communicative skill को डेवलप करना, है ना, बातचीत करने की स्किल को डेवलप करना। Improve thoughts both orally and in writing, और उन विचारों को, उन थॉट को इम्प्रूव करना जो ओरली यानी मौखिक रूप से और लिखित रूप से दोनों को इम्प्रूव करना। पांचवा, एबल टू यूज डिक्शनरी, बालक डिक्शनरी में देख करके डिक-, डिक्शनरी में देखने के योग्य बन सकता है। छठा, to develop sensitivity in culture and heritage, culture और हेरिटेज के प्रति बालक सेंसिटिव हो जाए, सेंसिटिविटी डेवलप हो जाए। सातवां है able to refine their literary sensibility. ये सात इसकी स्किल्स हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको अच्छी तरह से याद कर लेना आप। तीसरा question, explain the problems faced by learners in learning English in Rajasthan और इंडिया। कोई सा भी या राजस्थान में इंग्लिश को सीखने में कौन-कौन सी समस्याएँ आ रही है, चाहे भारत में समस्याएँ आ रही है, समस्याएँ सब जगह एक है, है ना। तो ये आंसर सभी का एक हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। Hindi is our mother tongue, ये तो शायद लाइन सबको याद हो जाएगी। अंग्रेजी, हिंदी हमारी मातृभाषा है, है ना। इंग्लिश हमारी मदर टंग है, सॉरी हिंदी हमारी मदर टंग है। Hindi speaking students of learning English language find it difficult to learn. Hindi speaking students, जो हिंदी बोलने वाले विद्यार्थी हैं, उनको लर्निंग इंग्लिश, इंग्लिश को समझने में है, find it difficult to learn, उनको सीखने में बहुत प्रॉब्लम्स आती है, डिफ़िकल्टी आती है। कुछ समस्याएँ हैं जो इंग्लिश को सीखने में फेस करनी पड़ती स्टूडेंट्स को, वो है lack of good English language teachers. हमारे यहाँ क्या है, इंग्लिश टीचर बढ़िया अच्छे नहीं है, कमी है, है ना, कमी है, है तो है पर कम है। लैक ऑफ का मतलब कम है। नो गुड मेथड्स, हमारे यहाँ इंग्लिश को पढ़ाने के इतने बढ़िया मेथड्स भी नहीं है। लैक ऑफ रिसोर्सेज, संसाधनों की कमी है।
The teachers do not speak English in the classroom. एक समस्या ये भी है कि हमारे जो टीचर्स हैं वो क्लासरूम में इंग्लिश नहीं बोलते हैं। पांचवा, schools do not have technological resources. राजस-, राजस्थान के विद्यालयों में टेक्नोलो-, टेक्नोलॉजिकल रिसोर्सेज भी नहीं है। ये कुछ पांच कारण ऐसे हैं जो लर्नर्स को फेस करने होते हैं ताकि उनकी इंग्लिश अच्छी हो, लेकिन वो नहीं हो पाती है। उसके पीछे ये कारण है कि एक तो हमारी मातृभाषा हिंदी है, हमें इंग्लिश सीखने में समस्याएं आती है। चौथा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, what do you know about the multilingual nature in India? What do you know, आप क्या जानते हैं मल्टीलिंगुअल नेचर? भारत में मल्टीलिंगुअल नेचर है, बहुभाषी प्रकृति पाई जाती है। मल्टी का मतलब बहुत, लिंगुअल का मतलब भाषा, है ना। भारत में बहुत सी भाषा की प्रकृति है, तो हम जानते ही हैं कि India is a multilingual, Bharat में बहुत सी भाषाएं बोली जाती है। मल्टी रिलीजियस, बहुत से धर्म हैं भारत में। मल्टीकल्चरल, बहुत से संस्कृतियां हैं। मल्टी सोशल, बहुत से समाज हैं। मल्टी ज्योग्राफिकल, बहुत सी भौगोलिक परिस्थितियां हैं in our country. India need a link language, इस लाइन को पक्का याद कर लेना कि भारत को एक लिंक लैंग्वेज, क्योंकि इतनी विभिन्नताएं हैं तो हमारे को एक ऐसी लैंग्वेज चाहिए जो लिंक लैंग्वेज हो, है ना। The census of India 1971, 1971 की जनगणना के अनुसार रिवील्ड that 380 लैंग्वेज, 380 लैंग्वेज और डायलेक्ट्स, बोलियां हमारे इंडिया में बोली जाती है, are spoken in India, so we need English, इसलिए हमें इंग्लिश की आवश्यकता है। फॉर ट्रेड, व्यापार के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन के लिए, मैनेजमेंट के लिए, कल्चरल एंड एजुकेशनल एक्सचेंज के लिए हमें इस भाषा की आवश्यकता है, क्योंकि एक लिंक लैंग्वेज हो सकती है। हमारे यहाँ बहुत से धर्म हैं, बहुत सी भाषाएं हैं, लेकिन इन भाषाओं में एक लिंक लैंग्वेज होनी चाहिए, वो इंग्लिश हो सकती है। पांचवा question, what write Hindi equivalents for the following sayings. ये जो सेइंग्स हैं, कहावतें हैं, इनका हिंदी में समानार्थी लिखिए, हिंदी लिखिए इनकी, है ना। ये मैंने कुछ उदाहरण दिए हैं, आप अपने बुक से और चार दस, दस पंद्रह बीस सेइंग्स याद कर ले में, कहावतें याद कर ले में। तो ये उल्टा पूछा जा सकता है, इंग्लिश का हिंदी पूछा जा सकता है, हिंदी दे उसकी इंग्लिश बनाई जा सकती है। तो मैंने कुछ उदाहरण आपके सामने दिए हैं। देखिए, माइट इज राइट, है ना, जिसकी ताकत है ना, माइट इज राइट का मतलब जिसकी लाठी उसका भैंस, इसका आंसर हो जाएगा जिसकी लाठी उसका भैंस।
दूसरा, as you sow so shall you reap. Sow का मतलब बोना है ना, जैसा हम बोएँगे वैसा ही हमें काटेंगे। रीप का मतलब काटना है ना, यानी कि जैसा बोओगे वैसा काटोगे। ये हिंदी की समानार्थी सेइंग है। छठा question, find equivalents in English. English में इसका समानार्थी देखिए, वो हिंदी में था, हिंदी इक्विवेलेंट्स था, ये अब इंग्लिश इक्विवेलेंट्स है। नाच न जाने आँगन टेढ़ा, इसका इंग्लिश में कहेंगे इसको a bad workman quarrels with his tools, है ना। अगला है घर की मुर्गी दाल बराबर, इसका इंग्लिश होगा a prophet is not honoured in his own country. अपने देश में उसका खुद का कोई महत्व, यानी घर, घर में किसी व्यक्ति का महत्व नहीं होना है, अपने, अपने क्षेत्र में घर की मुर्गी दाल बराबर है ना, बहुत बार सुना हुआ ये कहावत। तो ये कुछ क्वेश्चंस मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं। मैं आपको बता दूं इंग्लिश के इस पेपर में जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ, हो सकता है थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा क्वेश्चन आ जाए, लेकिन आंसर्स लगभग समान होते हैं, इसलिए आप इनको अच्छी तरीके से याद कर लें। इनसे बाहर प्रश्न जाने वाला नहीं है। आप इनको ही, हाँ, जैसे हमारे देश में भाषा का कितना विकास हुआ, कैसे विकास हुआ, इसको अपन ने पढ़ा है, ncf के बारे में पढ़ा है, उसको आप अच्छी तरीके से याद कर लेना। हमारे इस चैनल को लाइक करें।